भारत में महिलाएं सबसे ज़ादा साइबर अपरात की शिकार होती हैं क्यूंकि वे समवेदन शील होती हैं वे आसानी से सभी पर भरोसा कर लेती हैं आईए जानते हैं कि महिलाओं की पहचान की चोरी कैसे होती है ओनलाइन टेक्सी एप द्वारा जब आप अपने मुबाइल नंबर से कैब बुक करते हैं तो आपका नंबर आपके ड्राइवर के साथ शेयर किया जाता है ड्राइवर आपका नंबर चुरा कर उसका गलत उपयोग कर सकता है इसके लिए आप दो अलग फोन नंबर का उपयोग कर सकते हैं एक कॉल मैनेज करने के लिए और एक इंटरनेट का उपयोग करने के लिए अपने ट्रिप के डिटेल को हमेशा सेव करें Online Matrimonian website पे बहुत से लोग अपने fake नाम तथा जानकारी दे कर अपना fake profile बनाते हैं अपनी जानकारी देने से पहले उनकी profile की जाच अच्छे तरीके से करें यात्रा और hotel booking app द्वारा आपको बहुत से आकरशिट discount वा offer प्रदान किया जाएगा ताकि आप उनका app डाउनलोड करें offer देखकर बहुत से लोग अपनी यात्रा के लिए ticket बुक करा देते हैं और अपने पैसों का नुकसान कर देते हैं क्योंकि कोई ticket या hotel उनके नाम पे बुक होता ही नहीं है इसलिए अपनी व्यक्तिकत जानकारी देने से पहले उनके terms and condition अच्छे से पढ़ लें पेमिन करने से पहले यात्रा तथा वेबसाइट की जानकारी की जाँज अच्छे से करें अधने टार उनके की जाँख लेक की जानकारी